CAPF AC 2021 interview programme में इंपॉर्टेंट Current Affairs topics में हमने आपको पिछले वीडियो में 25 टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया था। आज नेक्स्ट ये और तो एनजीओ और एफसीआरए लास्ट हम देख रहे थे। तो एनजीओ जो इंडिया में हैं वो बहुत अच्छे काम भी करते हैं, लेकिन फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के तहत उन पे कुछ प्रतिबंध भी लगाए गए हैं इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक 26 नंबर है एसआरई यानी सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर डिस्ट्रिक्ट्स। कुछ डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं, शायद 70 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं 10 डिफरेंट स्टेट्स में, जिनमें सिक्योरिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उसमें तो एक्सपेंडिचर का जो वहाँ के जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको स्पेशल पावर दिया गया है कि आप लोकल रिक्वायरमेंट के अनुसार एक्सपेंडिचर कर सकते हैं। वैसे देखा जाए तो ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो आपके एल डब्ल्यू ई से अफेक्टेड हैं, लेकिन जो एम एच ए का रिपोर्ट देखोगे तो एम एच ए का रिपोर्ट लेटेस्ट में एक तरह से 41 के आसपास डिस्ट्रिक्ट में वो मानते हैं कि जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से प्रभावित हैं, लेकिन इसमें 70 डिस्ट्रिक्ट रखा गया है, लेकिन इन फ्यूचर इसमें है और कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका है इंडिया हाइड्रोजन पॉलिसी। हाइड्रोजन जो है वो काफ़ी इफिशियंट एनर्जी का सोर्स है, उसमें जो पर यूनिट एनर्जी काफ़ी मिलता है, लेकिन इसके स्टोरेज और इसको हैंडलिंग इसका डिफिकल्ट है। अदरवाइज दी हाइड्रोजन को हम प्रॉपर इफिशियंटली यूज करते हैं तो ये आपका इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन भी इसके नहीं है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, किसी चीज़ में जीरो नहीं होते हैं, नेग्लिजिबल है मतलब बहुत कम है, और जो इसको से बहुत लंबे समय तक हम यूज इसको कर सकते हैं। तो ये नेक्स्ट आपका है सागर डॉक्ट्रीन, जो आपका security and growth for all in the region initiative, जो आपका इंडियन ओशन रीजन में जो क्षेत्र हैं उसमें से सागर डॉक्ट्रीन का इनिशिएटिव गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लिया है कि हम जो इस एरिया में है कि सिक्योरिटी भी करें और ग्रोथ भी all in the region. Next आपका 29 नंबर है India performance in games and sports particularly for female. अभी फॉर एग्जांपल कॉमनवेल्थ गेम हुआ, फिर इसके पहले आपका लास्ट ईयर जो था वो आपका आ, ये ओलंपिक था, और डिफरेंट गोल में गेम्स में जो हमारा इंडिया का परफॉर्मेंस लंबे समय के बाद देखा जाए, अभिनव बिंद्रा के बाद एक तरह से सेकेंड नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता, तो वो, लेकिन यदि देखा जाए तो महिलाएँ आज की डेट में बहुत अच्छा कर रही हैं, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है। और जो खास करके वो स्टेट जो वीमेन की मान के चलो सेक्स रेशियो में खराब परफॉर्मेंस करने वाला स्टेट जो है फीमेल जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनको काफी प्रमोट कर रहा है, दैट्स गुड। सो इसके बारे में आपको देखना है। नेक्स्ट है ethanol blend blending policy of India. जो भारत का टारगेट है वो जून 2022 में 10% ये आपका 22 में कर लिया है, और इंडिया का टारगेट है कमिंग डेज में आपका 20% ये इथेनॉल ब्लेंडिंग ये करने का। तो इससे एक तो इंपोर्ट बिल हमारा कम होगा, दूसरा है जो फार्मर्स हैं, जो हमारे फार्मर्स जो खास करके क्रॉप प्रोड्यूस करते हैं, गन्ना और अदर टाइप्स के, खासकर मक्का वगैरह जो मेज है, उनको फायदा होगा और इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी बचेगा। नेक्स्ट है एग्रीकल्चर रेसिड्यू मैनेजमेंट, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। पराली जो प्रबंधन है, पराली प्रबंधन के लिए देखोगे कि जैसे खासकर एक स्टेट जैसे बिहार है, तो बिहार में एक मान के चलो मधुबनी है, तो मधुबनी में सुखेत मॉडल है। तो ऐसे ही डिफरेंट प्लेसेस पे जो कुछ चल रहा है, जो इसमें टेक्नोलॉजी है, नितिन गडकरी का स्पीच यदि सुनोगे तो उसमें इसके बारे में बोलते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट इशू है। इससे इसका यदि हम प्रॉपर मैनेजमेंट करते हैं, न सिर्फ ये रोजगार के अवसर प्रोवाइड करेगा, ये रिसोर्सेस प्रोड्यूस करेगा, ये लोगों को इनकम बढ़ाएगा, बल्कि जो पॉल्यूशन को कम करने में ये अहम भूमिका निभाएगा। ठंडे के मौसम जैसे ही आ रहा आपका इंटरव्यू मोरले, जैसे ठंडे के टाइम में देखोगे कि दिवाली के बाद आपका इंटरव्यू स्टार्ट हो रहा है, उसमें से क्या होता है, दिवाली के बाद स्थिति जो है दिल्ली एनसीआर में बहुत खराब हो जाता है। तो ये आपका हॉट टॉपिक होता है हमेशा। नेक्स्ट आपका है रोड सेफ्टी इन इंडिया। कुछ दिन पहले देखोगे साइरस मिस्त्री टाटा सन्स के जो पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं, उनका रोड एक्सीडेंट में डेथ हो गया। इंडिया में देखा जाए तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास जो हैं डेथ एवरी ईयर होते हैं। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, मोर देन फाइव लाख एक्सीडेंट होता है, तो इससे कैसे कम किया जाए, ये एक बड़ा चैलेंज है। और सीट बेल्ट बांधना, हेलमेट पहनना, ये सब सारी चीज़ें, और जो कुछ जो होते हैं डेंजरस पॉइंट, जो ब्लैक स्पॉट होते हैं, उनको प्रॉपर उनका मैनेजमेंट करना, रोड का जो स्ट्रक्चर है वो सही ढंग से बनाना, ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट आपका है universal health coverage. Covid nineteen pandemic के बाद एक तरह से इस पर अधिक जोर दिया जाने लगा, खास करके आयुष्मान भारत स्कीम के तहत देखोगे जो करीब करीब इंडिया के टेन प्लस करोड़ फैमिली को ये दिया गया आयुष्मान हेल्थ कार्ड जो डिजर्व करते हैं। लेकिन सो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में देखोगे कि बहुत फैमिली की स्थिति इतनी खराब हो गई कि सेकेंड वेव में देखोगे कुछ ऐसे फैमिली मेंबर्स ने बोला कि ये स्थिति है कि हमारे पास जो मृतक हैं उन्हें जलाने के लिए, उनका अंतिम क्रियाक्रम करने के लिए भी पैसे नहीं है। तो कुछ ऐसे लोग होते हैं, कुछ ऐसे फैमिली हैं जिनकी हेल्थ के कारण जो है, हेल्थ इश्यूज के कारण उनकी स्थिति बहुत बुरी हो जाती है। प्राइवेट सेक्टर के जो हॉस्पिटल्स होते हैं, एक्सेप्शन हो सकते हैं एक आध ऐसे जो कि अदरवाइज मैक्सिमम जो है इतने शोषण करते हैं, तुरंत जाते के साथ आईसीयू में डाल देंगे, वेंटिलेटर पे रख देंगे और उनके इतने कॉस्ट होते हैं तुरंत तुरंत। अभी जैसे रिसेंटली मैं पटना में था तो एक फ्रेंड है, उसके मैटरनल अंकल के एक वन डे में इनफैक्ट देखा जाए तो forty fifty sixty thousand bill बना देते हैं। हर कोई उतना अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो ये चीज़ जरूरी है। नेक्स्ट आपका चीता रिलोकेशन प्रोजेक्ट। चीता रिलोकेशन प्रोजेक्ट जो है फाइनली ये इसको इम्प्लीमेंट किया गया है अभी कूनो पालपुर में, मध्य प्रदेश में, खास करके मध्य प्रदेश रीजन से जो है उनके लिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये उनके बारे में जानना, मध्य प्रदेश के जो भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नेशनल पार्क हैं, तो मध्य प्रदेश वाले तो डिटेल में करोगे, अदरवाइज आप कहीं से भी हो आपको जानना है, क्योंकि जो चीता कहाँ से आया, ये प्रोजेक्ट इसमें क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं, अभी चूंकि हम इस पर प्रॉपर जो इसका आउटकम होगा इस पर नहीं कर सकते हैं, अभी ऑब्जर्वेशन में है। नेक्स्ट आपका है data localization, storage and management and right to be forgotten. कुछ जो डेटा लोकलाइजेशन से संबंधित की जो कुछ हमारे इंडिया के जो ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, इंडिया में जो कुछ suppose social networking site use किए जा रहे हैं, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस ये सब हैं, तो डेटा लोकलाइजेशन होना चाहिए कि यानी कि डेटा जो स्टोरेज है वो इंडिया में होना चाहिए ताकि ज़रूरत पड़ने पे हम उसको यूज कर सकें। अब यदि हमारे जुरिस्डिक्शन से बाहर वो होता है तो फिर कुछ ज़रूरत होती है तो हम उसको यूज नहीं कर सकते हैं, इतने कॉम्प्लिकेशन होते हैं। खास करके देखो जैसे ऑनलाइन फ्रॉड और ये सब सारी चीज़ें हो रही है तो शायद डेटा लोकलाइजेशन होगा तो हम इन चीज़ों को ट्रैक आसानी से कर सकते हैं, लोगों में सेफ्टी सिक्योरिटी की भी भावना रहेगी। नेक्स्ट आपका इसी में है राइट टू बी फॉरगेटन, यानी कि जैसे आपने कुछ किया, कुछ गलत ही किया सपोज ये करके, लेकिन फिर आपको कोर्ट ने ये माना कि नहीं आपने गलत नहीं किया था, आप प्रॉपर तरीका से बरी हो गए। जैसे फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट से कुछ गलती हो गई, अब उसका इंटरनेट पे आ, सारे जगह लिंक शेयर है, यही सिचुएशन हुआ, फिर उसे जॉब प्राप्त करने में दिक्कत हो रहा है, तो ये राइट टू बी फॉरगेटन भी होना चाहिए। नेक्स्ट आपका है demographic dividend turning to demographic disaster. India, जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि जर्मनी बूढ़ा हो रहा है, जापान बूढ़ा हो रहा है, अमेरिका बूढ़ा हो रहा है, कनाडा बूढ़ा हो रहा है, लेकिन भारत जो है नौजवान देश है, भारत जो है वो यंग कंट्री है। लेकिन यंग कंट्री है दैट्स फाइन, लेकिन यदि हम उसका डेमोग्राफी जो है उसको यूज नहीं कर पाएंगे तो डेमोग्राफिक जो डिविडेंड है वो आपका डिजास्टर में, क्योंकि इंडिया में जो पॉपुलेशन है यंग पॉपुलेशन काफ़ी है। Nuclear weapon threat next topic है। Nuclear umbrella, India's no first use policy, इसके बारे में आप देखोगे जो अभी चाइना सॉरी रसिया और यूक्रेन क्राइसिस में जो रसिया है उसने न्यूक्लियर वेपन यूज करने की धमकी दी, तो ये एक थ्रेट है। और न्यूक्लियर अम्ब्रेला, न्यूक्लियर अम्ब्रेला का मतलब छाता क्या है, आपको सेव कर रहा है बारिश से। तो न्यूक्लियर अम्ब्रेला सपोज करो कि जापान, जापान के पास कैपेबिलिटी होते हुए technologically one of the most advance country होते हुए भी उसने, और उसके ऊपर तो न्यूक्लियर वेपन भी गिराया गया, दो बॉम्ब हिरोशिमा और नागासाकी पे 1945 में, लेकिन इन स्पाइट ऑफ दैट उसने न्यूक्लियर वेपन यूज नहीं किया, क्योंकि अमेरिका ने बोला कि अब जो हो गया भाई हो गया, मैंने गिरा दिया गिरा दिया, लेकिन अब तुम्हें न्यूक्लियर अम्ब्रेला प्रोवाइड करते हैं, यानी तुम न्यूक्लियर वेपन को डेवलप ना करो, कोई जरूरत होगा तो हम हैं तुम्हारे लिए। फिर इंडिया का नो फर्स्ट यूज पॉलिसी उसके। नेक्स्ट आपका फाइव आईज अलायंसेस, जो अलायंस इनफैक्ट कर सकते हो USA, UK, Canada, Australia and New Zealand, ये फाइव के फाइव जो कंट्री हैं वो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री हैं। इनमें जो है इंटेलिजेंस को लेकर के, सिक्योरिटी को लेकर के काफ़ी जो कोऑर्डिनेशन है, इसको फाइव आई अलायंस कहते हैं। तो इसके बारे में लिटिल देख लोगे। नेक्स्ट आपका freebie culture in Indian states, खास करके आम आदमी पार्टी जहां भी जा रही है वो फ्रीबी कल्चर ये कर रही है। फ्रीबी कल्चर डजेंट मीन कि आप जनता को प्रोवाइड फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करोगे, दैट्स फाइन, आप कराओगे, लेकिन यदि उसका खामियाजा दूसरे चीज़ों में भुगतना पड़े तो उसका कोई फायदा नहीं है। जैसे आप एजुकेशन दे रहे हो तो एजुकेशन को हम फ्रीबी में नहीं कर सकते हैं क्योंकि एजुकेशन का एडवांटेज नेक्स्ट होगा। लेकिन यदि आप ये एजुकेशन भी दे रहे हो, हेल्थ केयर दे रहे हो, तो ये फ्री भी नहीं, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी, वाटर फ्री में आप दे रहे हो तो उसका मिसयूज ज़्यादा होता है। यदि वाटर पैसे लगता है तो आदमी सही से यूज करता है। जैसे आप एक वाटर बोतल खरीदते हो तो उसमें पैसे लगते हैं तो उसको बचा बचा के यूज करते हो, लेकिन यदि नल आ रहा है, तीस रुपये महीने लग रहे हैं, चालीस रुपये महीने लग रहे हैं और उसमें मीटर नहीं लगा हुआ है तो आप जैसे तैसे यूज करते हो। इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिसिटी में आपको पैसे लगते हैं तो आपको उसको जुडिशियसली यूज करते हो। और यदि आपको इलेक्ट्रिसिटी फ्री दिया जाए और लाइट सही से ना आए, इट्स बेटर है कि कुछ पैसे लगे और आपका प्रॉपर कनेक्टिविटी हो, आपका मीटर सही हो, आपसे अधिक दोहन ना किया जाए तो वो होना चाहिए। तो फ्री भी कल्चर जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आरबीआई ने भी अलर्ट किया है स्टेट्स को कि ये जो स्टेट्स हैं अभी तो फ्री भी दे रहे हैं, लेकिन बाद में वो प्रॉब्लम बहुत क्रिएट होगा। नेक्स्ट आपका freedom, press freedom, media as the fourth pillar of democracy. Freedom index में हमारा रैंक जो है वो काफ़ी ख़राब होता है, काफ़ी ख़राब रहता है। और इंडिया में अभी जैसे आप बहुत सारे न्यूज़ चैनल को देखोगे तो लगेंगे कुछ जो न्यूज़ एंकर है वो न्यूज़ एंकर नहीं है, एक्चुअली किसी पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं। ऑब्वियसली आप दोनों तरफ से हैं, ऐसा नहीं है कुछ जो है टोटली लगेगा कि अपोजिशन, लीडर ऑफ अपोजिशन बोल रहे हैं, या कुछ को लगेगा कि ये सरकार के रिप्रेजेंटेटिव, लोकसभा में रिप्रेजेंटेटिव हैं और वो सरकार को डिफेंड कर रहे हैं। मीडिया को बायस, अनबायस्ड होना चाहिए, बायसनेस नहीं दिखाना चाहिए। मीडिया को है जो फैक्ट है, जो ट्रूथ है, जो चीजें हैं उसको प्रेजेंट करना चाहिए। तो ये फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहे जाते हैं। हाउएवर जो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी है वो डायरेक्ट पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन जो फोर्थ पिलर है यानी कि मीडिया है उसका डिफरेंट रोल है। नेक्स्ट आपका Agnipath scheme of recruitment for arm forces. तो आर्म फोर्सेस का देखोगे इसके कारण काफी वायलेंस वगैरह भी हुआ। तो आप जब भी इस चीज को करोगे तो मोर और लेस सरकार की तरफ जाने की कोशिश करोगे, लेकिन लिटिल आपको बैलेंस ओपिनियन रखना है कि जैसे जो टेन्योर है, फोर ईयर टेन्योर बहुत कम होता है। फोर ईयर में आप प्रॉपर तरीका से ट्रेनिंग नहीं देते हो, नो डाउट आज वॉर की सिचुएशन ये नहीं है, रिसोर्सेज फिस्कल प्रॉब्लम हमारे पास है, डिफेंस बजट बहुत ज़्यादा है और डिफेंस बजट में मेजोरिटी पैसे कहाँ जा रहे हैं, सैलरी और पेंशन में, तो इससे नो डाउट बेनिफिट होगा। लेकिन यूथ्स में जो आगे क्या होगा, प्रॉपर तरीका से प्लान बिना बनाए हुए एग्जीक्यूट करना समटाइम हार्मफुल हो सकता है। नेक्स्ट आपका है CDS post, integration of Indian arm forces and related issues. तो जो देखते हो ये लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान रिटायर्ड जो हैं उनको सेकंड सीडीएस बनाया गया है। जनरल बिपिन रावत जी का जो ट्रेजिक हेलीकॉप्टर क्रैश में एक्सीडेंट में डेथ होने के बाद जो है सीडीएस का पोस्ट खाली था, वो फर्स्ट सीडीएस थे। तो अभी सीडीएस जो सेकंड सीडीएस बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान रिटायर्ड को।
तो इसके बारे में integration of Indian arm forces and theatrical जो थिएटर कमांड है उसको और रिलेटेड इश्यूज के संबंध में। नेक्स्ट आपका old age people in India. देखो अभी हम थोड़ी देर पहले एक टॉपिक आपको बताए थे कि so demographic dividend turning to demographic disaster, लेकिन धीरे धीरे करके ओल्ड एज पीपल भी तो बढ़ते जा रहे हैं। अब ओल्ड एज पीपल में क्या है, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको पेंशन आ रहा है, जिनको बेनिफिट्स है, जिनके पास रिसोर्सेस है, जिनके फैमिली सपोर्ट करते हैं। जी बहुत सारे जो गरीब हैं, मजदूर वर्ग के हैं, जो छोटे किसान हैं, जिनका डे टू डे जो है ना कि प्रॉब्लम ऑलरेडी है। अब उनके जो बच्चे होते हैं शायद वो खुद प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं, उनके पास खुद इतने रिसोर्सेस नहीं होते हैं कि वो अपने ओल्ड एज पेरेंट्स को प्रॉपर केयर कर पाएँ। तो बहुत सारे हैं जिनके पास कम रिसोर्स भी है तब भी मैनेज करते हैं, लेकिन खास करके जब उनको कुछ बीमारी हो जाती है, कुछ problem old age related disease हो जाते हैं, तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो इसके संबंध में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है, लिटिल बिट डेटा और उसके बारे में आपको जानना चाहिए। नेक्स्ट आपका है facial recognition technology, its use and misuse. जो देखोगे कि बहुत सारे जो दंगे फसाद और ये सब होते हैं, बुलडोजर बहुत जगह चला दिए गए कि ये आदमी इन्वॉल्व था, ये सारी चीज़ें, तो इसके मिसयूज और यूज दोनों, टेक्नोलॉजी दुधारी तलवार है कि डबल एज स्वॉर्ड है कि एक तरफ ये बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है तो दूसरे तरफ जो ये प्रॉब्लम भी क्रिएट कर रहा है। तो दैट्स फाइन कि आपके पास टेक्नोलॉजी है, आप यूज कर रहे हो, उसका अच्छा ही है, लेकिन इसके मिसयूज भी हैं, तो आपको बैलेंस अप्रोच इसमें देखो। ये सारे टॉपिक्स मैंने बोला ना कि ये ओपिनियन आपका अधिक मायने रखता है, इसमें हो सकता है आप कुछ फैक्ट्स ना जानो, कुछ डेटा ना जानो, लेकिन आपके लिए ये ओपिनियन बहुत मायने रखता है। नेक्स्ट आपका है Kartavya Path, central vista project and related issue. जैसे फॉर एग्जांपल देखो जो लायन वाला था, शेर जो इंस्टॉल किया गया है, जो अशोका के सारनाथ से जो लिया गया है, तो उसमें यह बोला गया कि ये जो लायन है वो काफ़ी एग्रेसिव है, जो ओरिजिनल है उसमें इतना एग्रेसिव नहीं है। तो ये सब जो कंट्रोवर्सी है, कर्तव्य पथ जो है, ये सारे के बारे में लिटिल बिट ओपिनियन आपको करना है। नेक्स्ट है आपका religion and internal security. Many time देखोगे पीएफआई से रिलेटेड जो इशू है तो उसमें से बहुत बार देखा जाता है कि रिलीजन इंडिया बहुत सारे जगहों में ये चीज़ एक कि रिलीजन को लोग टेररिज्म और ये से करते हैं। तो एक्चुअल में ये आपको रखना चाहिए कि नहीं आ, कि कोई भी रिलीजन का जो कोर देखोगे, जो ओरिजिनल इश्यूज हैं, जो रिलीजन के जो मेन टीचिंग्स हैं, जो उनके ओरिजिनलिटी हैं, कोई भी रिलीजन जो है वो मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर करना। तो कोई भी रिलीजन है, आप किसी भी देखो, चाहे हिंदुइज्म देखो, इस्लाम देखो, सिखिज्म देखो, क्रिश्चियनिटी देखो, हर रिलीजन जो है मानव कल्याण की ही बात करता है। अब उसको हम तोड़ मरोड़ करके कुछ चीज़ें हम यूज करते हैं जो काफिर काफिर चीज़ें इस वजह से नहीं, दूसरे रिलीजन को मानने वाले को ही काफिर नहीं कहते। काफिर का मतलब है जो कि चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहा है, तो उस केस में तो आपको रिलीजन एंड इंटरनल सिक्योरिटी, तो आपको इस सब में जो है काफ़ी अलर्ट रहना है, काफ़ी बैलेंस्ड ओपिनियन बनाना है, किसी भी रिलीजन को आप टारगेट नहीं करोगे, क्योंकि जब आप एज ए असिस्टेंट कमांडेंट बनते हो, जब आप इंटरनल सिक्योरिटी में जाते हो, तो आपका ये लक्ष्य नहीं होता है कि किसी भी धर्म को टारगेट करो, किसी भी रिलीजन को टारगेट करो। नेक्स्ट आपका है constitutional benches of Supreme Court of India. हाल के दिनों में देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेज नहीं बन रहे थे, तो अभी यू यू ललित जो है, उदय उमेश ललित, वो आप जब इंटरव्यू आपका चलते हुए रहेगा तब शायद एट्थ ऑफ नवंबर उनका लास्ट टेन्योर है, तो उसके बाद जो है डी वाई चंद्रचूड़ बन रहे हैं इंडिया के सीजेआई, उसके बाद यानी नाइन्थ ऑफ नवंबर को धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, और ये एक तरह से सेकेंड जनरेशन के सीजेआई होंगे, यानी इनके पिताजी जो थे विष्णु यशवंत चंद्रचूड़, वाई वी चंद्रचूड़, वो इंडिया के सीजेआई रह चुके हैं और one of the longest serving CJI, शायद लॉन्गेस्ट सर्विंग सीजेआई रह चुके हैं, और इनका भी टेन्योर जो है डी वाई चंद्रचूड़ का वो टू इयर्स का है। तो अभी यू यू ललित ने जो एक तरह से बोला कि अब जो है रेगुलर रूप से एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच एटलीस्ट काम करते रहे। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में क्या होता है कि मिनिमम फाइव जजेज होते हैं, depending on requirement. Some time क्या होता है मोर नंबर ऑफ जजेज को, लेकिन एटलीस्ट फाइव जजेज होते हैं और वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में सुनवाई करते हैं। बहुत सारे मैटर्स हैं नो डाउट उसमें, जैसे नोटबंदी है, तो नोटबंदी को अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक तरह से कहा कि ये अकेडमिक इंटरेस्ट हो सकता है, लेकिन नोटबंदी तो हो चुका है, ये तो इनफैक्ट सिक्स ईयर ऑलमोस्ट आपका नवंबर जब आएगा तो सिक्स ईयर हो जाएगा, तो नोटबंदी के सिक्स ईयर, तो अभी हम पोस्टमार्टम कर रहे हैं, तो क्यों प्रॉब्लम तो है ना कि जुडिशरी त्वरित उसको एक्शन लेना चाहिए था, तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेज एटलीस्ट वर्क करते रहना चाहिए। प्रॉब्लम ये क्या हो रहा है कि जो हमारी जुडिशरी है, एक तो इनके स्ट्रेंथ जो हमारे पॉपुलेशन है उसके अनुसार स्ट्रेंथ कम है, उसके बाद जुडिशरी में जो अननेसेसरी बहुत सारे वर्क होते हैं जिसको शायद आपसी लेवल से समझ सुलझाया जा सकता है। जस्ट एग्जाम्पल लो, यदि किसी पर्सन को, किसी स्टूडेंट को किसी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन नहीं मिल रहा, तो ये हाई कोर्ट तक में या नॉर्मल उसको समझाया जा सकता है, सुलझाया जा सकता है आपसी ये में कि कोई स्टूडेंट है पीड़ित हो रहा है तो उसको कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू होता है। लेकिन छोटे छोटे इशू बहुत सारे आ जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन उसके इम्प्लीकेशन उसमें आ जाते हैं, constitutional rights, fundamental rights and all. तो नो डाउट ऐसा नहीं है जो आदमी प्रभावित हो रहा है, जो पर्सन प्रभावित हो रहा है, उसके पास राइट है कि वो सुप्रीम कोर्ट तक जाए, लेकिन इन बहुत सारे इश्यूज के कारण जो होते हैं कोर इशू जो रह जाते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कुछ मैटर आते हैं वो एक दिन में नहीं सुलझता है, उसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं, N number of evidences present करने पड़ते हैं, N number of witnesses present करने पड़ते हैं, उसके रिसर्च करने पड़ते हैं, उसके जजमेंट को लिखने में टाइम लगता है, सारी चीजें उसमें लगता है। बट एनीवे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस ये एक अच्छा यू यू ललित का जस्ट 73 या समथिंग और डेज उनको बस मिला, आ, लेकिन उसमें भी 73 डेज मिल रहा है तो हर डे तो नहीं वर्क हो रहा है ना, फाइव डे वीक में वर्क हो रहा है, उसमें भी छुट्टी चल रहा चलता है, दुर्गा पूजा हो या और बहुत सारी चीज़ों का, तो जो भी टाइम मिला तो एक अच्छा इनिशिएटिव की जो राउंड द ईयर जो है वो एटलीस्ट एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ये वर्क करते रहना चाहिए। नेक्स्ट आपका एल जी बी टी ये सॉरी ये यस के जगह ये क्यू होगा, ठीक है ना, L G B T Q I A and conversion therapy. तो जो ये आपका ये है आपका, ठीक है, तो एल जी बी टी आपका lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, ये सब जो है इंटरसेक्स, एसेक्सुअल और एनी अदर ये, ठीक है। तो इससे रिलेटेड और कन्वर्जन थेरेपी, कन्वर्जन थेरेपी का मतलब क्या है कि सपोज आप एक तरह से जो नेचर है, नेचर में नॉर्मली एक्सेप्शंस एनिमल बीइंग्स में भी होते हैं, नेचर एक तरह से जो प्रॉपर ऐसे बनाती है वो हेटेरोसेक्सुअल बनाती है कि अपोजिट सेक्स के तरफ अट्रैक्शन होना, कि को, कोई मेल है वो फीमेल की तरफ, फीमेल है मेल की तरफ। लेकिन देखो कि homosexuality is not only in human being, homosexuality and other things जो है एनिमल बीइंग्स में भी पाया जाता है। तो जो एल जी बी टी क्यू का इशू जो है वो उसको एक तरह से कन्वर्जन थेरेपी ये किया कि आइदर उसको मेंटल उसका काउंसलिंग करो, ये यानी कि साइकोलॉजिकल काउंसलिंग, साइकोलॉजिकल एक तरह से ट्रॉमा उसको दो, मेडिसिन एंड ऑल। अब इसमें से क्या है, प्रॉपर रिसर्च अभी नहीं हुआ है, प्रॉपर चीज़ों को नहीं। तो एक तरह से यदि आप ये मानते हो कि एल जी बी टी क्यू एक डिजीज है और सोसाइटी के लिए हार्मफुल है, उसके लिए उसको आप कन्वर्जन थेरेपी करते हो कि वो हेट्रोसेक्सुअल हो जाए, तो ये एक्चुअल में उनके राइट के साथ खिलवाड़ है, ये नहीं होना चाहिए। वर्ल्ड ओवर जो डॉक्टर हैं, जो मेडिकल फ्रेटर्निटी हैं, उन्होंने इस चीज़ को गलत बताया है, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको गलत बताया है, तो इसके ऊपर आपको ये जानना है। नेक्स्ट आपका wetland conservation. Just one year back देखो तो हमारे पास करीब 42, 45, 40 से 45 के आसपास वेटलैंड थे जो रामसर साइट थे। 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस के अवसर पर 75 हमारे रामसर साइट्स हो गए हैं इंडिया में। तो वेटलैंड कंजर्वेशन एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। जो बहुत सारे जो आपके जो वेटलैंड हैं वो सूखते जा रहे हैं, उसका इंक्रोचमेंट होता जा रहा है, उसमें गार्बेज आप फेंक रहे हो बहुत सारे। तो कहीं भी जो आप ग्रीन रखना चाहते हो, ग्रीनरी चाहते हो, तो आपको जो वाटर सोर्सेज को हैं उनको भी कंजर्व करना पड़ेगा, उनका इंक्रोचमेंट को रोकना पड़ेगा। तो वेटलैंड कंजर्वेशन एग्रीगेट होल, क्योंकि 75 जो रामसर साइट्स ये कर दिए गए, इनफैक्ट आनन फानन में कुछ को कर दिया गया, तो ये एक ऐसा नहीं कि गलत किया गया, सही है। जितना ज़्यादा इसमें से होता है उतना ज़्यादा कंजर्वेशन, लेकिन प्रॉपर कंजर्वेशन होना चाहिए। तो वेटलैंड कंजर्वेशन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक इंपॉर्टेंट इशू है और इसमें ये होना चाहिए। नेक्स्ट आपका इसमें से है common university entrance test. Common university entrance test में देखोगे बहुत सारे ग्लिचेज आए, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए, लेकिन ये एक तरह से राइट इनिशिएटिव है। आपको एटलीस्ट ये करना चाहिए कि कॉमन यदि है तो सबको इक्वल प्लेटफॉर्म पे लाना और मौका मिलना। ऐसा नहीं है कि कोई सपोज आप लोगों में से बहुत सारे जो दे रहे हो इंटरव्यू, उसमें से मैं कुछ कैंडिडेट का देख रहा हूँ मोर देन 90% मार्क्स होता है, और मैं अपनी लाइफ में देखता हूँ तो कभी भी मुझे 70% से ऊपर मार्क्स नहीं आया। This is true, either टेंथ में या ट्वेल्थ में या डबल ग्रेजुएशन या मल्टीपल पोस्ट ग्रेजुएशन, मैं किसी में भी एक तरह से सेवेंटी प्लस नहीं आया। कुछ लोगों को मैं देखता हूँ नाइन्टी प्लस परसेंट है, तो ऐसा नहीं है कि वो गलत है, वो सही है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ प्लस टू के मार्क्स के बेसिस पे टॉप के कॉलेजेस में एडमिशन होना, तो ये जो कुछ स्टूडेंट, ऐसा नहीं है कि जो 95% हैं वो हमेशा 45% से बेटर होंगे। बहुत बार आपने देखा है, आपने अपने एग्जाम में देखा है, कुछ बार आप 90 प्लस हो, हो सकता है आपका सिलेक्शन ना हो और आपके सामने कोई 45% हो, उसका सिलेक्शन हो जाता है। तो हो सकता है किसी टाइम में किसी पर्सन को प्रॉब्लम क्रिएट हुआ हो, या फिर कुछ बोर्ड्स जो हैं वो मार्क्स बहुत कम देते हैं। पहले जैसे अब तो बिहार बोर्ड ठीक ठाक मार्क्स दे रहा, पहले बिहार बोर्ड एक तरह से नोटोरियस थे। जब मैंने ट्वेल्थ दिया था तो हमारे टाइम में 80% के आसपास में बिहार का फर्स्ट रैंकर था प्लस टू में, और सीबीएसई बोर्ड में उस समय भी 80% बहुत कम माना जाता था। तो जो सीबीएसई बोर्ड से हो तो 93, 94, 9 या कुछ और स्टेट्स के देखते हैं, जैसे मैं आंध्र प्रदेश के कुछ स्टूडेंट्स हमसे जो जुड़े हुए थे हैं इन द सेंस, तो उनका मैंने देखा 90 प्लस स्कोर टेंथ में और ट्वेल्थ में है। तो बहुत सारे ये होते हैं, लेकिन जब यूनिवर्सिटी लेवल में तो ये राइट डायरेक्शन में जा रहा कि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, लेकिन ये प्रॉपर फेयर होना चाहिए, प्रॉपर इसमें सिमिलरिटी होना चाहिए, सब लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। तो ये एक राइट स्टेप है। तो इसमें हमने 50 टॉपिक्स ये कवर किए, 50 और टॉपिक जो है हम आपको प्रोवाइड कराएंगे एक दो तीन दिन में, जैसे टॉपिक्स कलेक्ट होता है। अब हर वो टॉपिक आपका डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन लिटिल ओपिनियन आपको ये रखना है, ठीक है। कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स होता है तो आप हमें पर्सनल मैसेज कर सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या इस टेलीग्राम नंबर seven four zero four nine zero nine six six nine. जिनको भी लगता है कि हम Mock Interview या गाइडेंस मिलने से थोड़ा एडवांटेज हो सकता है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, और जो बहुत सारे लोग ज्वाइन किए हुए ही हैं, तो ओके, ये keep continue, keep working, positive attitude रखो। आप को यदि मौका मिला है इंटरव्यू के लिए तो आप ऑलरेडी एक बहुत अच्छी कंडीशन में हो, उसका लाभ उठाओ। Okay, thank you.